नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आप सभी को बता दें कि यह पांच दिनों का समय आपके जीवन काल पर करने वाले हैं बहुत ही बड़े चमत्कार। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि जो व्यक्ति आज की इस वीडियो को शुरू से अंत तक देख लेगा, दोस्तों दावा है कि उसके जीवन काल में ये बड़ी खुशखबरियां मिलकर ही रहेगी। जी हाँ दोस्तों, अक्सर व्यक्ति अपने जीवन काल में असमंजस्य की स्थिति में पड़ जाते हैं। इनके बातों में उनके बातों में आकर अपने ही सही कार्य को ही छोड़ देते हैं। लेकिन दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जो जानकारी आपको देने वाले हैं दोस्तों, पूरे YouTube पर आपको कोई नहीं दे सकता। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि यह माह के आखिरी सप्ताह और दोस्तों आने वाले माह के पहले सप्ताह, दोनों ही सप्ताह आप सभी के लिए बहुत ही ज्यादा लाभकारी साबित होने वाले हैं। अत्यंत प्रभावशील ग्रहों की स्थिति यह समय होने वाले हैं। तो दोस्तों, ऐसे में आप सभी का दायित्व होता है कि सही समय पर सही कार्य करें। जी हाँ दोस्तों, और यह वीडियो आप सभी को आपकी जीवन काल की सही दिशा प्रदान करेगी, सही सीख देगी। जी हाँ दोस्तों, जिन्हें आप अपने जीवन काल पर उपयोग करके दोनों सप्ताहों में बहुत ही सफलताओं को अर्जित कर पाएंगे। जी हाँ दोस्तों, इसलिए आज की इस वीडियो को अब अंत तक देख लीजिएगा। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दें कि दोनों सप्ताहों में जो होने वाले हैं सुनकर आप पागल हो जाएंगे। उससे पहले दोस्तों, सर्वप्रथम जो भी भगवान श्री राम जी के सच्चे भक्त इस वीडियो को देख रहे हैं दोस्तों, वीडियो को एक लाइक जरूर करें और इनके लिए कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय श्री राम लिख दें। दोस्तों, भगवान श्री राम का आसीम आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त होगा। तो आइए दोस्तों बात करते हैं, शुरुआत करते हैं श्री कृष्ण जी के एक बहुत ही अच्छे ज्ञान से, एक बहुत ही अच्छे विचार से, जो कि दोस्तों आपको इन दिनों में एक इच्छा शक्ति जागृत होगी। दोस्तों, भगवान श्री कृष्ण के एक भक्त अपने जीवन काल में बहुत ही ज्यादा परेशान, हताश और निराश हो चुके थे। उनके जीवन काल में उनको कोई भी चारा नहीं चल रहा था और वो अपने लक, भाग्य और अपने नसीब को ही दोष दे रहे थे। जी हाँ दोस्तों, तब भगवान श्री कृष्ण प्रकट होकर उन्हें यह बात बताते हैं कि दो अक्षर का शब्द है लक, ढाई अक्षर का शब्द है भाग्य और तीन अक्षर का शब्द है नसीब, साढ़े तीन अक्षर का शब्द है किस्मत। मगर ये चारों के चारों चार अक्षर के शब्द मेहनत के सामने बहुत ही छोटे पड़ जाते हैं। तब दोस्तों उनके भक्त को यह अभ्यास हुआ। यह बातें सुनकर उनका भक्त बहुत ही प्रसन्न हो गया। तो दोस्तों, अगर आपको भगवान श्री कृष्ण का यह ज्ञान अच्छा लगा हो, इन्हें आप समझ पाए हैं तो दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें और इनके लिए कमेंट बॉक्स में लिख दें जय श्री कृष्ण, राधे राधे। तो आइए दोस्तों, इसी के साथ बात करते हैं कि यह सप्ताह के अंतिम सात दिनों से आप सभी के जीवन काल में भगवान श्री राम जी के आसीम आशीर्वाद से कौन-कौन से बड़े बदलाव होने वाले हैं।
आपको यह समय किन किन क्षेत्रों को लेकर सावधान रहने होंगे, कौन से कार्य आपके लिए भाग्यशाली होंगे और किन क्षेत्रों में आपको कार्य करने से लाभ की प्राप्ति होगी और भगवान श्री राम जी के आशीर्वाद से आपके घर के माहौल में, पारिवारिक जीवन में, स्वास्थ्य, बिजनेस, व्यापार में प्रत्येक क्षेत्र में क्या क्या सुधार होंगे। तो दोस्तों अंत तक देखिएगा। उससे पहले दोस्तों जो व्यक्ति वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय श्री राम लिखेंगे, दोस्तों श्री राम का असीम आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त होगा। तो दोस्तों जरूर लिखिएगा। और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सिलेक्ट कर लें। तो आइए दोस्तों बात करते हैं पूरे विस्तार से।
दोस्तों आप सभी को बता दें कि भगवान श्री राम का आशीर्वाद अब आपके साथ आ चुका है और आपके जीवन काल में अब ये बड़े बदलाव होकर रहेंगे। हम आप सभी को बता दें कि दोस्तों आने वाले सात दिनों के अंदर भगवान श्री राम के आशीर्वाद से आप सभी का जो दिन होगा व्यस्तता से भरा रहेगा, क्योंकि दोस्तों यह समय आपको बहुत ही ज़्यादा लाभ मिलने वाले हैं और उन कार्यों में आप बहुत ही ज़्यादा व्यस्त रहेंगे। साथ ही साथ दोस्तों आपको बता दें कि भगवान श्री राम का गुणगान यह पूरे सप्ताह में आपको करना है। सामाजिक गतिविधियों में भी आपका यह समय बहुत ही ज़्यादा रुचि बढ़ने वाले हैं। बहुत ही बड़ी तरक्की यह समय आपको भगवान श्री राम के आशीर्वाद से मिलने वाले हैं। घर के नज़दीकी जो संबंधी हैं उनके आगमन से सुखनामा माहौल भी यह समय रहने वाला है, क्योंकि भगवान श्री राम का आशीर्वाद यह समय आप पर होंगे कि खुशखबरी आपके पूरे परिवार को खुश कर देंगे। जी हाँ दोस्तों।
दोस्तों यह समय गृह स्थिति बहुत ही अच्छी है। कई तरह की जानकारी मिलेगी। दूसरों की अपेक्षा रखने की बजाय अपनी कार्य क्षमता और योग्यता पर ही अधिक विश्वास रखें। किसी खास व्यक्ति की समस्या को सुलझाने में आपका योगदान रहेगा। रुके हुए काम निपटाने के लिए समय बहुत ही अनुकूल है। साथ ही किसी सामाजिक संस्था में भी आपका योगदान रहेगा। घर का माहौल सुखद और शांतिपूर्ण भले रहेंगे। आप अपने व्यक्तिगत गतिविधियों पर बेहतरीन तरीके से ध्यान केंद्रित कर पाएंगे और उसमें आपको सफलता भी मिलेंगे। दोस्तों इन दिनों की शुरुआत किसी खुशखबरी से होगी, इसे लापरवाही अथवा आलस की वजह से किसी भी फोन कॉल को नज़रअंदाज ना करें। आपको कोई महत्वपूर्ण सूचना मिल सकती है और आप ऊर्जा और आत्मविश्वास से भरपूर महसूस करेंगे। इनके साथ साथ अपने किसी महत्वपूर्ण कार्य को निपटाने के लिए समय बहुत ही अनुकूल है। प्रभावशाली लोगों के साथ मुलाकात के अवसर बनेंगे और भविष्य संबंधी योजनाओं पर भी विचार विमर्श होगा। संतान की किसी सफलता से परिवार में खुशी भरा माहौल रहेगा। दोस्तों आज किसी कार्य के प्रति किए गए प्रयास के अनुकूल परिणाम मिलने वाले हैं, इसलिए मन लगाकर मेहनत करें। आपके अच्छे मैनेजमेंट की वजह से परिवार तथा व्यवसाय संबंधित गतिविधियों में उचित संतुलित बना रहेगा। रिश्तों में भी मधुरता आएगी।
किसी अनुभवी व्यक्ति के सहयोग से चल रही किसी समस्या का समाधान मिलेगा। साथ ही आज अचानक कोई रुका हुआ कार्य पूरा हो सकता है। बच्चों के साथ कुछ समय व्यतीत करना तथा उनका मार्गदर्शन करना उनके आत्मविश्वास को और अधिक बढ़ाएगा। दोस्तों, भगवान श्री राम जी के आशीर्वाद से आपकी कोई समस्या हल होगी, जिससे चिंता मुक्त होकर आपको जीवन के कोई महत्वपूर्ण पहलुओं को समझने में भी मदद मिलेगी। साथ ही महत्वपूर्ण विषयों पर विचार विमर्श भी होगा। धार्मिक आध्यात्मिक गतिविधियों में भी कुछ समय जरूर दें, इससे आपको सफलता मिलेंगे। इनके साथ साथ दोस्तों, आपको इन दिनों में कुछ सावधानियां भी देखकर चलनी होगी। किसी भी नकारात्मक परिस्थिति में गुस्सा या आवेश में आना उचित नहीं है। शांति और धैर्य बनाए रखें। अनुभवी तथा वरिष्ठ लोगों के मार्गदर्शन और सलाह पर अवश्य अमल करें। अपनी मनोवृत्ति सकारात्मक बनाकर रखें। बिजनेस में इस समय भविष्य संबंधी गतिविधियों पर समय न लगाकर मौजूदा कामों पर ही ध्यान दें। कुछ रुकावटें आएगी, लेकिन चिंता न करें, समाधान भी मिल जाएगा। नौकरी पेशा लोगों को अपने काम में ज़्यादा ध्यान देने की जरूरत है। किसी मामूली से बात को लेकर पड़ोसियों से कहा सुनी हो सकती है। अपने गुस्से और वाणी पर काबू रखें। बच्चों की गतिविधियों पर नजर रखें तथा उनका मार्गदर्शन करें। कहीं पैसा उधार देने से परहेज करें। और दोस्तों, अपनी उपलब्धियों का दूसरों के सामने ज़्यादा दिखावा करना उचित नहीं है। इससे आपके विरोधियों के बीच जलन की भावना आ सकती है। साथ ही अपने व्यक्तिगत मामलों में किसी का हस्तक्षेप न होने दें। घर के किसी सदस्य को आपकी मदद की जरूरत पड़ सकती है। व्यवसाय में नया काम शुरू न करें, क्योंकि उचित जानकारी के अभाव में नुकसान हो सकता है। दोस्तों, नौकरी के लिए कोशिश कर रहे लोगों को खुशखबरी मिलने की संभावना है। कार्य क्षेत्र में आपको अपनी मेहनत के अनुरूप उचित परिणाम भी हासिल होंगे। युवाओं को करियर संबंधी उपलब्धि मिलने से सुकून मिलेगा।
लव लाइफ के बारे में देखा जाए तो पति पत्नी आपसी संबंधों के बीच चल रहे तनाव का असर परिवार पर ना आने दें। आपस में ही बैठकर सुलझाने तो अच्छा होगा। दोस्तों, आपके स्वास्थ्य में त्वचा संबंधी एलर्जी हो सकती है। गरिष्ठ तथा भारी खान पान की वजह से गैस व कब्ज की शिकायत रहेगी, इसलिए इन पर ध्यान रखें। स्त्री वर्ग अपने स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें। घुटनों व जोड़ों में दर्द रह सकता है। दोस्तों, आप बात करते हैं आपके उपाय के बारे में। दोस्तों, हनुमान जी को गुड़ और चने का भोग लगाएं। मंगलवार के दिन ब्रह्म मुहूर्त में उठकर एक वट वृक्ष के पत्ते पर लाल रंग के पेन से अपनी इच्छा लिखें और हनुमान जी के चरणों में अर्पित कर दें। इससे आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होंगे। दोस्तों, अगर नौकरी की तलाश कर रहे हैं तो मंगलवार के दिन हनुमान जी को पान का बीड़ा चढ़ाएं। दोस्तों, बात करते हैं आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों, आपका भाग्यशाली रंग पीला है और भाग्यशाली अंक तीन है। दोस्तों, महावीर बजरंगबली का आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय महावीर बजरंगबली जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।